हेलो बच्चों, चलिए एक आज नया अध्याय पढ़ते हैं और ये है आपका लेसन फाइव, काम के लोग। ये पेज नंबर थर्टी फाइव है तो चलिए पढ़ते हैं, ठीक है? ये कविता है। काम के लोग कौन कौन हैं हमारे आसपास, ठीक है? तो उनके बारे में हम जानते हैं। तो इतने पौधे कौन उगाता, सुंदर उपवन कौन बनाता, यह सब है माली का काम, भगत राम है उनका नाम। पौधे लगाते, पानी देते, भांति भांति के पेड़ उगाते। ये देखिए, ये एक माली हैं, उनका नाम है भगत राम, ठीक है? और ये क्या करते हैं, भांति भांति मतलब तरह तरह के पेड़ लगाते हैं और उनमें पानी देते हैं, उन पौधों की देखभाल करते हैं, ठीक है? देखिए, ये हैं दर्जी असलम भाई, कपड़ों की कर रहे सिलाई, मैंने इनसे फ्रॉक सिलवाई, मामू ने अचकन बनवाई, दीदी ने है सूट सिलवाया, चाचा ने कुर्ता बनवाया। तो देखिए, ये है दर्जी हैं जो हमारे कपड़े सिलते हैं और उनका नाम है क्या, असलम भाई, ठीक है? इस कविता में उनका नाम है असलम भाई। और ये क्या करते हैं, तो ये फ्रॉक सिलते हैं और अचकन बन अचकन सिलते हैं और कुर कुर्ता बन सिलते हैं, ठीक है, सूट भी सिलते हैं। तो जितने भी सिलाई के काम हैं ये हमारे दर्जी भाई करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए, कारीगर हैं जगतू राम, ये बढ़ई का करते काम, लकड़ी की जो चीज़ें सारी, सोफा मेज़ और अलमारी, फर्नीचर मजबूत बनाते, जिसे घरों में सभी सजाते। तो ये हैं कारीगर, इनका नाम है जगतू राम। ये एक बढ़ई हैं और क्या काम करते हैं, लकड़ी की जो चीज़ें हैं घर पर वो सारी ये बनाते हैं, जैसे कि सोफ़ा, मेज, अलमारी, फर्नीचर, ये सब मजबूत ढंग से बनाते हैं। और ये है कारीगर और इनका नाम है जगतू राम, ठीक है। तो आप इतना पढ़िए। आज हम पढ़ते हैं माली के बारे में, दर्जी भाई के बारे में है और कारीगर के बारे में, ठीक है। तो इतना पढ़िए, आगे जो पढ़ेंगे उसमें हम और जो हमारे उपकारी लोग हैं उनको हम पढ़ेंगे। ये देखिए, ये बाकी बाद में पढ़ेंगे, आप इतना पढ़ के याद रखिए इसको, ठीक है।